वंदे मातरम सभी भूतपूर्व सैनिक बंधुओं, आज मैं Narendra Kumar, wellness consultant, entrepreneur trainer, आप सबों को sparsh pension ट्रेनिंग की 20वीं एपिसोड में स्वागत करता हूं, जहां हम बात करेंगे एक Well Turned Approach, किस प्रकार हम सक्सेसफुल लॉगिन करें। जैसा कि आप देख ही पा रहे होंगे कि अभी तक eighteen lakh sixty five thousand four hundred migration हो गए हैं और हर सप्ताह काफ़ी अधिक मात्रा में हो रहे हैं माइग्रेशन। और जैसे जैसे माइग्रेशन हो रहे हैं, इस तरह से हमारे पेंशनर बंधु की परेशानियां भी बढ़ते ही जा रही है और उसी परेशानी को कम करने के लिए हमने यह ट्रेनिंग शेड्यूल चलाया है, जिसमें हम फेज मैनर में चलेंगे। थोड़ी सी पृष्ठभूमि पर हम बात कर लेते हैं आगे चलने से। यह आप देख पा रहे होंगे, हम लाइव डेमो दिखा रहे हैं। यह sparsh का लॉगिन विंडो है, जो कि sparsh के ऑफिशियल वेबसाइट में यह विंडो आपको दिखेगा। तो ये इतना तो आप फैमिलियर अभी तक हो ही चुके होंगे और यह भी अभी तक जान चुके होंगे कि आपका माइग्रेशन हुआ या नहीं, और अगर नहीं माइग्रेशन हुआ तो हो जाएगा, और अगर माइग्रेशन हो गया तो इसके लिए क्या-क्या पहचान है, यह भी हर वीडियो में बताते रहा हूं कि मंथ एंड में आपका क्रेडिट होगा, डीआर के क्रेडिट हुए हैं जो एरिया 24 अक्टूबर को, बैंक क्रेडिट एसएमएस में जो नरेशन होते हैं वो चेंज हो गए होंगे, पासबुक के नरेशन चेंज हो गए होंगे, बैंक स्टेटमेंट या आईएनबी ट्रांजैक्शन देखेंगे वह भी डिफरेंट होंगे, टोल फ्री नंबर में पूछ के आप पता कर सकते हैं कि आपका माइग्रेशन हुआ या नहीं, और lastly migration status Sparsh portal में अभी चेक कर सकते हैं और पीसीडीए प्रयागराज के ऑफिशियल में भी चेक कर सकते हैं। तो ये सब तमाम है। आपको एसएमएस आ चुके होंगे कि अब बैंक से पीसीडीए में चला गया है, आपके पास यूजर आईडी password आ चुके होंगे और आपके क्रेडिट डिटेल भी आ रहे होंगे, पीडीबी के रिमाइंडर भी आ गए होंगे और ईमेल भी आए होंगे। अगर आपके रजिस्टर्ड ईमेल हैं बैंक में और रिकॉर्ड ऑफिस में अगर आपने, तो आपके इन्हीं सारी क्रेडेंशियल के साथ आप ईमेल भी चेक करें, वहां भी हो सकता है कि पड़ा हुआ हो। और रेगुलर pension क्रेडिट हो रहे हैं, इसके भी रेगुलर आपको एसएमएस भी और ईमेल भी आ रहे होंगे इस प्रकार के। अब परेशानी ये होता है कि कुछ लोग का आ रहा है या आया ही नहीं, तो जिनका आ गया तो किस प्रकार करना है वो जान लें, और जिनका नहीं आया आगे क्या करना है तो वह भी यह जान लें। तो यह वीडियो मुख्यतः जो प्री 16 वाले हैं उनके लिए है, और कुछ ऐसे लोग भी हैं जो कि पोस्ट 16 भी हैं और उनका अभी तक माइग्रेशन नहीं हुआ, यानी कि अगले 2 से 3 महीने के अंदर उनका भी हो जाने वाला है। तो इसे मैं फेज्ड मैनर में यहाँ बता रहा हूँ। ये पहला फेज है, यहाँ आप देख पा रहे होंगे, जिसके में हमने हर स्क्रीन को नंबरिंग दिया है। नंबर 1 यह स्क्रीन है, यानी कि आप अपने सवाल में स्क्रीन से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कुछ समझ नहीं पा रहे होंगे तो आप वो स्क्रीन नंबर हमें कोट कर सकते हैं अपने कमेंट सेक्शन में।